जाडू में जब तक बंधन होता है तब तक वा कचरे को साफ करता है बंधन खुल जाने पर जाडू खुद कचरा बन जाता है इसलिए हमेशा अपनों से बंदे रहिए क्योंकि अनेकता में ही एकता होती है स्रे क्रिश्न कहते हैं वो सपने सच नहीं होते जो सोते वक्त देखी जाते हैं सपने वही सच होते हैं जिनके लिए आप सोना ही छोड़ देते हैं नींद तो बच्पन में आती थी, अब तो बस ठक कर सो जाते हैं, जो कल था उसे भूल कर तो देखो, जो आज है उसे जी कर तो देखो, आने वाला पल खुद चल कर आएगा, कोसिस करके तो देखो, बस तावा अतीत नहीं बदल सकता, और जिंता भविस्य नहीं संभाल सकती, इसलिए वर्तमान का आनंद लेना ही जीवन का सच्चा सुख है, स्वाद छोड़ दो, तो शरीर को फाइदा, और विबाद छोड़ दो तो संबंदों को फाइदा, उसी तरह बियर्थ चिंता छोड़ दो तो जीवन को फाइदा, हमें हर संबंद को समय देना चाहिए, क्यो कोई तारीफ करे तो तुरंत नाचने मतलग जाना याद रखे तारीफ के पुल के नीचे मतलब की नदी बहती है समस्याएं हमारे जीवन में बिना किसी वजह के नहीं आती उनका आना एक इसारा है कि हमें अपने जीवन में कुछ बदलना है जिंदिगी की सबसे अच्छी बात ये है कि हमेशा नहीं रहने बाली ये एक उमर के बाद सभी को समझ में आने लगती है कि दिन अच्छी हो या बुरे दोनों बीद जाते है जिंदिगी के कुछ अधियाय ऐसे होते है जिने आज नहीं तो कल बंद होना ही है इसलिए जो आज आपके लिए है ही नहीं उन्हें जवर्दस्ती पकड़ने से क्या भले ही जीबन भर अकेले रहना लेकिन जवर्दस्ती किसी से रिष्टा निवाने की जिद्ध मत करना हिसाब रखो आज का लोग जल्दी पूछ लेंगे कि तुमने क्या किया है हमारे लिए चाहे कोई भी वैक्ती कितना भी बुरा हो उसमें कोई ना कोई गुन अवस्य होता है हाल पूछ लेने से कौन सा हाल ठीक हो जाता है बस तसलि हो जाती है कि इस भीड भरी दुनिया में कोई आपका भी है अगर बुरी मांसिक्ता वाले लोग सिर्फ समझाने से हर बात को समझ जाते तो उस्री कृष्ण कभी महाभारत होने ही नहीं देते रिस्ते कोई भी हो उसे ऐसे निभाओ उस रिस्ते की डोर जिंदगी भरना चूटे जीवन के हर सुनहरे मोड पर यादों को पड़े रहने दो जुबान पर हसी की मुस्कान रहने दो ना रहो खुद उदास और ना ही किसी को उदास रहने दो दुनिया के चार स्थान कभी नहीं भरते समुद्र, समसान, त्रिशना का गड़ा और मनुस्य का मन गरीब वैक्ति की हाय और दोगले वैक्ति की राय कभी नहीं लेनी चाहिए पैसा हो तो आपकी अयोग्यता भी किसी को नजर नहीं आती और गरीबी हो तो आपकी योग्यता भी किसी को नजर नहीं आती अपना वो है जो किसी और के लिए तुम्हें नजरंदाज ना करे जिस तरह थोड़ी सी ओस्दी भेंका रोगों को सांथ कर देती है उसी तरह इस स्वर की थोड़ी सी याद बहुत से कस्ट और दुखों का नास कर देती है वक्त जैसा भी हो अच्छा या बुरा बदलता जरूर है अच्छे वक्त में कुछ ऐसा गलत मत करो कि बुरे वक्त में लोग आपका साथ छोड़ दी थोड़ी बहुत कमिया भी जरूरी है इंसान हो तो इंसान लगना भी जरूरी है आप खुसो अच्छी बात है आपकी वजह से कोई खुस है ये सबसे अच्छी बात है स्री कृष्ण कहते हैं अगर कोई तुम्हें दुखी करे तो बुरा मत मानना क्योंकि लोग उसी पर पत्थर मारते हैं जिस पेड़ पर ज्यादे मीठे फल होते है जब इंसान बिना चाबी के कोई ताला नहीं बनाता तो वह तो फिर भी भगवान है वह ऐसी समस्या का निर्मान क्यों करेंगे जिसका कोई हल हो ही ना मौन रहना एक साधना है और सोच समझ कर बोलना एक कला है किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किन हालातों में जी रहे हैं आपको खुद ही आपके हालात बदलने होंगे आप अपने आप से इतने मजबूत होने का वादा करो कि दुनिया की कोई भी चीज आपके मन की सांती को भंग ना कर सके जब किसी की जिन्दगी में आपकी जगह कोई और आ जाए तो आपका पीछे हटना ही बैधर होता है अक्सर इंसान को वही रिस्ते ठका देते हैं जो उसका इकलोता सुकून होते हैं अगर आप दुख पर ध्यान दोगे तो हमेशा दुखी रहोगे और सुक पर ध्यान दोगे तो सुकी रहोगे आप जिस चीज पर ध्यान दोगे वही चीज सक्रिय हो जाएगी और आपके जीवन में तुरंत प्रवीश करना सुरू कर देगी यही कुदरत का नियम है हिर्दे से जो दिया जाता है वो हाथ से नहीं मन से जो कहा जाता है वो सब्द से नहीं चिंता मत करो क्योंकि जिसने तुम्हें इस दुनिया में भेजा है उसे आपकी जाद चिंता है संबंदों को समय की नहीं समझ की भी जवरत होती है स्री कृष्ण कहते है कि तुम इस संसार में किसे खोने के डर से जी रहे हो जब इस संसार में तुम्हारा कुछ है ही नहीं चिंता छोड़ो और सोजाओ परमेश्वर आपकी सभी चिंता और परिसानियों से बहुत बड़ा है जिंदगी जीनी है तो तकलीफ तो होगी मरने के बाद तु जलने कभी एहसास नहीं होता अपने वो नहीं होते जो तस्बीर में साथ खड़े होते है अपने वो होते है जो तकलीफ में साथ खड़े होते है जमाने के इस भीड में जिंदगी कहां सुकून पाएगी बैठो कभी दो पल तनहाईयों में खुद की खुद से मुलाकात हो जाएगी इंसान अपना बुरा वक्त तो भूल जाता है लेकिन बुरे वक्त में जिन लोगों ने बुरा रवया किया था उनको कभी नहीं बूलता अच्छे विचारों में इतने व्यस्त हो जाओ कि गलत विचार आपको छूभी ना पाए लोगों के काम आते रहें क्योंकि कुदरत का एक उसूल है कि जिसके कुएं से लोग पानी पी रहे हैं वो कभी सूखता नहीं है जिस व्यक्ति ने अपनी आदते बदल ली उसका कल भी बदल जाएगा और जिसने नहीं बदली उसके साथ कल भी वही होगा जो आज तक होता आया है समय कभी नहीं रुकता आज यदी बुरा समय चल रहा है तो कल अच्छा समय अवस्य आएगा आप के बल निस्वार्त भाव से कर्म कीजिए और वही आपके हाथ में भी है जिन्दगी में कितने भी दुख आजाए कभी उनसे भागना मत क्योंकि जितनी भी कोसिस कर लो मुसीबत आपका पीछा कभी नहीं छोड़ेगी इसलिए मुसीबतों का डटकर सामना करो जो लोग बोलते हैं न कि उनके पास वक्त नहीं है उनके पास तो समय भरपूर होता है पर उनको तुम्हें नहीं देना ये बात समझ लेना कि उनका दिल भर गया है ये बात जितनी चुभेगी उतनी ही आपको खाई में गिरने से बचाएगी तो अगली बार उनके सामने वक्त की भीग मत मागना इस्वर सिर्फ दिसा दिखा सकता है उस पथ पर चलना हमारा काम है और वास्त विक्ता में अगर तुम चलना ही नहीं चाहते फिर तुमारा इस्वर को दोस्त देना व्यर्थ है कुछ लोग अपनी अकड की वज़ा से कीमती रिस्ते खो देते है कोई भी कारण हो, कोई भी बात हो गुसा मत करो, जोड से मत बोलो मन को सांत रखो, विचार करो, फिर निरनेलो आवाज से आवाज नहीं मिठती बलकी चुपी से मिठती है तकलीफ आपको होगी, दुख भी आपको ही होगा मिली है अगर जिंदगी, तो मिसाल बन कर दिखाईए वरना इत्यास के पन्ने आजकल रिस्त दे कर भी छपते है एक ही समानता है पतंग और जिंदगी में उचाई में हो, तब तक वाह वाह होती है ये दुनिया सबेरों की बस्ती है ये रिस्ते बना कर डस्ती है यहाँ भरोसा बहुत महगा है और नफरत बिलकुल सस्ती है अगर कोई आपके साथ नहीं रहना चाता तो उन्हें आजाद कर दो पकड़ के रखे गए रिस्तों में कभी सुकून नहीं मिलता जरूरी नहीं की मीठा खिला कर ही मुह मीठा किया जाए मीठे सब्द बोलकर किसी के जीबन में मिठास गोली जा सकती है मौन रहकर ही आप जान सकते हैं कि कौन आपका है जिन्दगी में आगे बढ़ने के लिए कभी कभी पीछे भी हटना पड़ता है कदर और वक्त भी कमाल के होते हैं जिनकी कदर करो वो वक्त नहीं देता जिसे वक्त दो वो कदर नहीं करता कभी उसको नजर अंदाज ना करो जो तुमारी बहुत परवाह करता है वरना किसी दिन तुमें एहसास होगा कि पत्थर जमा करते हुए तुमने हीरा गवा दिया संभव ना हो तो मना कर दे पर किसी को अपने लिए इन्तजार ना करवाए दुनिया में कुछ इंसान ऐसे होते हैं जिनें आप कितना भी प्यार दो सम्मान दो फिर भी वो आपको दोखा ही देते हैं क्योंकि आप लोगों की फितरत कभी नहीं बदल सकते किसी का उर्तमान देखकर उसका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए क्योंकि समय बदलता रहता है और समय के साथ कर्म बदलते रहते हैं और कर्मों से भाग के बदलता रहता है समय में इतनी ताकत होती है कि वह किसी की भी किस्मत कभी भी पलट देता है मन में जो है उसे साफ कह देना चाहिए क्योंकि सच बोलने से फैसले होंगे और जूट बोलने से भासले होंगे इंसान को परखना है तो बस इतना कह दो कि मैं मैं हूँ फिर इंसान अपनी आउकाद दिखा देगा विश्वास ना हो तो करके देख लीजिए अच्छा दिल और सववाब दोनों आवस्यक है अच्छे दिलों से कई रिस्ते बनते होंगे और अच्छे सववाब सिवा जिंदगी बर टिक पाएंगे तुम्हें पता नहीं सायद वो अपना घर ही जला रहा है जो अपने घरवालों के सिकायतें औरों को सुना रहा है इस वर तब तक खुस होते हैं जब वो देखते हैं दुखों के बावजूद इंसान उस पर विश्वास रख रहा है और यकीन मानिए आपके हर विश्वास के कीमत समय आने पर जरूर देते हैं सहने बाला जब जुल्म सहकर भी मुस्कुरा रहा हो उस इंसान का बदला स्वयम स्रिकृस्ण लेते हैं आज के जमाने में किसी को यह महसूस मत होने देना कि आप अंदर से तूटे हुए हैं क्योंकि लोग तूटे हुए मकान की इट तक उठा कर ले जाते हैं लोग अधिक खुसी में नजर और दुख में नमक जरूर लगाते हैं लोग उपवास सिर्फ अन्नका करते हैं जबके दिल में जहर, लोब, लालच, क्रोध, बुरे विचार को पालते हैं इतने कड़बे मत बनो, कोई चक ना सके और इतने मीठे भी मत बनो, कि कोई निगल जाए तरक्की की राह पर उसी का जोर चलता है बना कर रास्ता जो भीड से अलग चलता है किसी को जादा भाव दोगे, तो वो आपको रद्धी के भाव बेच देगा इसलिए किसी पर उतना ही लुटाओ जितना समेट सकते हो भागे भी उसी का साथ देता है जो पहले खुद अपनी तरफ से सफलता प्राप्त करने के लिए कदम बढ़ाता है कल सिसा था, सब देख कर जाते थे आज तूट गया, सब बच कर जाते है ये वक्त है साहव, दिन सब के आते है ऐसे लोगों से बचिये जो आपके मुँपर तू मीठी बाते करते है लेकिन आपके पीठ पीछे से आपको बरबाद करने की योजना बनाते है चाह क्या है, बस परिस्तीतियों से बना हुआ एक पुतला खुसियों का कोई रास्ता तै नहीं होता हर इंसान को अपने लिए खुद ही रास्ता बनाना होता है ये बात जिसने जान ली, समझो खुसियों ने उसका पता लिख लिया जितना त्याग करोगे, उतना प्राप्त करोगे लोग क्या कहेंगे, पहले दिन हसेंगे, दूसरे दिन मजाक उड़ाएंगे, और तीसरे दिन भूल जाएंगे, इसलिए लोगों की परवाह मत करो, करो वो जो उचित हो, जिसमें तुम खुस हो, याद रखना, जिन्दगी तुम्हारी है, लोगों की नहीं, मन साफ रखोगे तो सुख भी आपको ही मिलेगा, इंसान के लिए दो ही चीजे है, इस्वर का डर और इस्वर का डर, इस्वर का डर रहेगा, तो इंसान गुनाहों से बस्ता रहेगा, और इस्वर का डर रहेगा, तो उनकी किरपा बरस्ती रहेगी, हम जिसकी जितनी परवाह करते हैं, अक् आत्मा का सुक्रिया आदा करने से दुख खुसियों में बदल जाते हैं, जिंदगी बहुत छोटी है, जो हमसे अच्छा बहवार करते हैं, उन्हें धन्यवाद को और जो हमसे अच्छा बहवार नहीं करते हैं, उन्हें मुस्कुरा कर माफ कर दो, पता है लोग हमारी कदर क्य रिष्टे उसी से रखो जो इच्जत और सम्मान दे मतलब की भीड बढ़ाने का कोई फाइदा नहीं है अंदाज कुछ अलग है मेरे सोचने का सबको मंजिल का सौख है और मुझे सही रास्तों का ये दुनिया इसलिए बुरी नहीं कि यहां लोग बुरे जाद है बलकि इसलि रख भरोसा खुद पर नक्से तो पक्षियों के पास भी नहीं होते हैं फिर भी वो अपना रास्ता ढून लेते हैं कभी यह सोचकर कमजोर मत पढ़ना कि आप अकेले हो बलकि यह सोचकर हमेशा डटे रहना कि आप अकेले ही काफी हो लोगों को इस बात से कोई फर्क नहीं आगे हैं हमारे पास जो कुछ है उसका आनंद हम तभी ले पाएंगे जब हमारे पास जो नहीं है उसकी चिंता करना छोड़ देंगे काम्याब होने के लिए अकेले ही आगे बढ़ना पड़ता है लोग तो पीछे तब आते हैं जब आप काम्याब होने लगते हैं बिना मतल मतलब के कोई भी आपकी इज़त नहीं करता इसलिए खुद को इतना सफल बनाओ के बिना मतलब के भी लोग आपके इज़त करें दुनिया में सबसे ताकतबर इंसान वो है जो दोखा खाकर भी लोगों की मदद करना नहीं छोड़ता जिस दिन हमारा मन परमातमा को याद करने और उसमें दिलचस्पी लेना सुरू कर देता है उस दिन हमारी परिसानिया हमसे दिलचस्पी लेना बंद कर देती है हर किसी को अच्छा समझना छोड़ दो क्योंकि अंदर से वो लोग वो नहीं होते जो उपर से दिखाई देते हैं असली बड़ा आदमी वो होता है जिससे मिलने के बाद कोई खुद को छोटा महसूस ना करे इंसान के पैचान करनी हो तो सूरत से नहीं चरित्र से करिए आशु दिल दुखने पर निकल आए पर किसी का दिल दुखाने के लिए कभी ना निकले अपने लोग नहीं अपने कर्म लोट कर आते हैं आज के समय में कोई अपना नहीं होता, लोग तभी तक आपके होते हैं, जब तक उनका कोई स्वार्थ होता है, जब आपका होना ना होना बराबर हो जए, तो आपका ना होना ही बहतर है। किसी को कुछ कहने से पहले एक बार जरूर सूच लेना कि अगर वही सब्द आप से कहें तो आपको कैसा लगेगा जब तुम्हें लगे कि तुम्हारा कोई नहीं है तो आस्मान की तरफ देखना वहाँ जो है वो हमेशा से तुम्हारा था और तुम्हारा हमेशा रहेगा कभी दुस्मन की मदद करनी पड़े तो चूकना मत हम दिलवाले है बदला लेना तो बुझदिलों का काम है जिन लोगों का अपना लक्ष ये पता होता है वो लोगों की बात पर इतना ध्यान नहीं देते और निरंतर अपने काम में लगे रहते है और अपने लक्षी को पा लेते है जबकि जो लोग दूसरों की बात में आ जाते है वो दूसरों को नुकसान तो करते ही है अपना भी नुकसान कर बैठते है एक गाउ में दू बच्चों की दोस्ती हो गई एक बच्चा आठ साल का था और दूसरा दस साल का दोनों बच्चों की दोस्ती दिन परती दिन मजबूत होती जा रहे थी दोनों साथ में स्कूल पर निकली जाते थे खेलने के लिए जाते थे एक दिन दोनों बच्चे गेंद से खेल रहे थी खेलते खेलते वो गाउं से दूर निकल गए और एक सुनसान इलागे में पहुँच गए उस गाउं से बाहर एक बहुत ही पुराना कुवा था जो की सोख चुका था और उनकी गेंद उस पुराने कुई में जा गिरी अब जो दस साल का बच्चा था वो बोला रुको मैं गेंद निकालता हूं और इसी हरवराट और जल्दिवाजी में वह कुई में गिर गया गेंद तो निकली नहीं बलकि बच्चा भी कुई में चला गया अब छोटा बच्चा जो की बाहर खड़ा था गवड़ा गया और सूचा कि अब क्या होगा घरवाले तो मुझे बहुत मारेंगे डाटेंगे इसकी जान चली जाएगी ये बच नहीं पाएगा उसके मन में ऐसी बहुत सी उल्टे उल्टे निगेटिव ख्याला रहे थे अंदर से बच्चा चला रहा था बचाओ बचाओ और इधर से बाहर खड़ा बच्चा चला रहा था बचाओ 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 लेकिन सुनसान जगया होने के कारण इनकी आवाज कोई सुन नहीं र तब ही उसको दूर जाड़े के पास एक रस्ती और बाल्टी दिखाई दी वह बच्चा दौर कर गया और लेकर आगिया उसने रस्ती से वह बाल्टी बांदी और रस्ती नीचे कुए में फेक दी और उस दस साल के लड़के से कहने लगा कि आ जाओ उपर मैं तुम्हें खीच लड़के ने कहा नहीं यह मैं करके दिखाऊंगा तुम बाल्टी पकड़ो और उपर आजाओ उसाट साल के बच्चे ने अपनी पूरी जान लगा दी उसका गला सुक शुका था प्यास लग रही थी हालात खराब हो गई थी लेकिन उसके बाब जोद उस रस्ती को अपने सब परिसान थे इन दोनों बच्चों को जब गाउं की तरफ आते हुए देखा तो सभी लोग खुस हो गए अब दोनों बच्चों से पूछने लगे कि कहा गई थे इन बच्चों को समझ नहीं आ रहा था कि क्या बोले सच बोले तो मार पड़ेगी कि इतने दूर चले गए कोई में गिर गए और अगर जूट बोले तो क्या बहाना दिमाग काम नहीं कर रहा था एक तो ऐसे हालात थे और दिन भर से परिसान भी थे अब दोनों ने सच बोल दिया छोटे बच्चे ने खा कि ये कोई में गिर गया था तम मैंने रस्ती से खीच कर बाहर निकाल दिया अब जैसे ये बोला लोग हसने लगे कि तुम पागल हो क्या तुमसे एक बाल्टी पानी नहीं खीची जा सकती तुमने उस दस साल के बच्चे को खीच कर बाहर निकाल दिया लोग उस बच्चे का मजाग उड़ाने लगे तभी गउं के सबसे बुजरुग वेक्ती जो वह नहीं निकाला तो ये मर जाएगा और दूसरी बात इसके आसपास में कोई ये कहने वाला नहीं था कि तुछ से ये नहीं होगा इसलिए ये बच्चा सच बोल रहा है अगर आप जीवन में सकसे स्पाना चाहते हैं तो ये बात याद रखिएगा पहला आपके पास कोई आप अपसन नहीं बचा है आपको उस काम को करके ही दिखाना है और दूसरा जब आसपास के लोग कहने लगे कि तुम से नहीं होगा तो बहरे बन जाओ उनकी बातों को मत सुनो दिखाओ करके कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपकी जैसा दोस्तों इस विड़ी में बस इतना नहीं साफ कहा है कि बस कर्म तुम्हारा कल होगा और कर्म में अगर सच्चाई है तो कर्म कहा निस्फल होगा हर एक संकट का हल होगा वो आज नहीं तो कल होगा लोहा जितना तपता है उतनी ही ताकत भरता है सोने को जितनी आग लगे वो उतना प्रकर निकरता है हीरे पर जितनी धार लगे वो उतना खूब चमकता है मिटी का बरतन पकता है तब धुन पर खूब खनकता है सूरज जैसा बनना है तो सूरज जितना जलना होगा नदियों सा आदर पाना है तो परवत छोड निकलना होगा और हम आदम के बेटे हैं क्यों सोचे राह सरल होगा कुछ जादा वक्त लगेगा पर संगर्ष जरूर सफल होगा हर एक संकट का हल होगा वो आज नहीं तो कल होगा जो वेक्ति अपने कारें उससे आशाएं और इख्छा नहीं रखता उसी के कारे पूर्ण होते झाथ्वाराण पूर्ण रख्वाउ टॹर्ण कारें कारें जाथ्वान करेंटनी का हुर्ण जा बीटी झाल झाल